हां जिले साथ जिले साथ जिले साथ घजब हो गया जिले साथ गजब हो गया क्या बात है? खाइदी नूबर नौ मर जाएगा साहब क्यो? क्या हो उसे? उसे बहुत जोर से दिल का दारा पड़ा है तडब तड़ो के बेहोश हो गया है वो ओ माई गाड फॉरा एंबुलेंस बलाओ पॉरा एंबुलेंस बलाओ चलो जल्दी करो जल्दी आरे अप मिस्टर देश पांडे इससे पूरे पुलीस बंदोबस के साथ हॉस्पिटल ले जाएए यस सर लाओ जल्दी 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 कोईफ़ो हुआ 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 हbor़ो वरो ne झाल वाल कर दोुझ कर साहु है कि याद रखो सब महा काल नाम है मेरा काली का पुजारी हूं मैं लिबास भी काला थंदा भी काला और अपने दुश्मनों को जो कफन पैनाता हूं उसका रंग भी होता है काला अब तक तुम लोगों को पता चल चुका होगा कि मैंने ये मीटिंग यहां क्यों बलाई है तुमेंसे एक घदार है जिसने पुलीस को इंफॉमेशन दे कर मेरे तस करोड उपे का नुकसान करवाया है लेकिन उस घदार को पता नहीं कि महा काल घदारी के पतले में सिर्फ मौत देता है मौत जाहे वो इनसान हो या जानवर तुम सब के सामने प्लेट्स में एक एक कैपसूल रखी हुई है उनमेंसे एक कैपसूल में जहर भरा हुआ है और वो कैपसूल उस कमीने के सामने रखी है जिसने ये घदारी की है मैं चाहता हूँ कि उसके घदारी का अंजाम उसके अपने हाथों से हो मैं सेफ़ दीन किनुगा अटम लुग अटने साम एड़ के वे क्याप्सुल काुगे एग! झाल! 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 आएंदा याद रहे, महाकाल से गद्दारी का अंजाम यही होता है अरे ओ महाकाल, गद्दारी का गद्दारी की मगर हुआ क्या है बादुर से गद्दारी के अर्दुन ने जेल से भागने की कोशिश की और वो पकड़ा गया तब तो उसके खिश्मत में फांसी का फंदा लिखा है नए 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 महाकाल जी ऐसी गलत फ्रमें मत रहे न क्योंकि अर्जुन जिस दिन पैदा हुआ उस दिन तारीक थी नौ जिस दिन वो पकड़ा गया उस दिन तारीक थी नौ और जेल के अंदर उसे कपड़े बनाए गए गलती दे उसका नंबर भी था नौ यानि के तीन नौ और नौतिया होता है सत्ताइस साथ और दो नौ यानि के चार नौ और चार नौ वाला आदमी खुद कभी फांसी के तक्ते पर नहीं चड़ता है बलके दूसरों को फांसी के तक्ते पर चड़ाता है बढ़ करो ये नंबरों की किताब हम सब को फांसी के भंदे तक पहुंचाने वाला आज तक पैदा नहीं हुआ अर्जुन को हम अपने हाथों से नहीं कानूनी मौत से मारेंगे कानूनी मौत लेकिन डाट उसे ये कानूनी मौत दिलवाएगा कौन एड़ोकेट कृष्ण पर साथ सकसे ना जिसने अच्छे-च्छे मुझरमों को फांसी के फंदे तक पहुंचा दिया पैसों के ठेर से हम उसे भी खरीद लेंगे रोकी बैटे ओहो माकाल वो इन शरीफ वकीलों में से नहीं हैं जो खरीदे जा सकते हैं हाँ उसके पास बाप दादा की छोड़ी हूँ इतनी जायदाद है इतनी जायदाद है कि वो पूरे शेहर को खरीद सकता है दो-दो तो बंगले हैं उसके पास एक पंबई में और दूसा पंबई से दूर दोसो मील पहालियों के बीच में उसे खरीदना तो दरकनार ढूनना भी मुश्कर है कासा बहादरी की देसूजा पता करो कि कृष्णपरसाथ सकसे ना इस वक्त कहा है क्योंकि हम जानते हैं अर्जुन को फांसी के तक्ते तक पहुंचाना क्रिष्णपरसाथ के पाएं हाथ का खेल है अर्जुन करता है पाँ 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 आप अगश्परसाथ अर्टोंस जंग बाज आगे जंग बाज आगे बच नहीं सकते मुझरिम कानून के लंबे हाथ हर कि उत्मा जीते हम दो थावे के साथ बच नहीं सकते मुझरिम कानून के लंबे हाथ हर कि उत्मा जीते हम दो थावे के साथ जीते की कोई हमसे जीते नामंकिन ये बाद जंगबाज आगए जंगबाज आगए जंगबाज आगए बाइ इसे कहते है महाकाल का दिमागी चक्रवियू होना हमने किये और छीटे उडे बेचारे अरजुन पे मौत का एक खतरनाक जाल हमने बिछाया और उसमें फस किया बिचर आरजुन कसमा महातरी की महाकाल महात गये तुम्हारी खुपड़िया को पलीस और इस्पेक्टर का कतल किया तुमने और भार्सी का फदा पड़ गया अरजुन के गले में अरजुन के लिए तुम सचमच महाकाल बन गयो महाकाल हसो मत तुम लोगों को शायद ये कहावत नहीं मालूम जो लोग जादा हसते हैं वो लोग जादा रोते भी हैं ये क्या बख रहे हो नमरिदास ये बखवास नहीं है महाकाल ये नमरिदास की नमरों की डायरी का कमाल है मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अर्जुन इतनी असानी से फांजी के तक्ते पर लटकने वाला नहीं अगर तुम मेरे पश्पन के दोस्त नहोते तो मैं तुमारा नमर जरूर किसी शिम्शान खाटने लगा देता अपने काली जुबान पर लगाम देना सिखो और बन रखो नमरों के लिताब को वेरी स्मार्ट पेजू ये कसेक नहीं नीलु डालेंग माल कमाव बैंक है बैंक इसके जरिये हम महाकाल से जितना माल चाहें लपेट सकते हैं और माल लपेट कर हमेशा हमेशा के लिए हिंदुस्तान से बाहर चले जाएंगे और वहां जाकर अपनी एक नई दुनिया बसाएंगे हाँ नीलु डालेंग वरना महाकाल के साथ हमें एक नएक दिन मौत ही मिलेगी बेचारे अर्जुन की तरह आज हमारी कॉलेज का एन्युल संक्षन है और इस फंक्षन की शुरू आप हम एक बहुत ही खुब्सूरत आइटम से करने जा रहे हैं और यह आइटम आपके सामने हमारी कॉलेज के मश्रूर डांकर और सिंगर और जुन पेश कर रहे हैं और इस आइटम में उनका साथ देगी हमारी कॉलेज की ब्यूटी क्वीन मिस संगीता माथूर गंगा जैसा मन तेरा गंगा जैसा मन तेरा गोरे मुख पे सावेरा आखों में बड़ी गहर आई है तू तो मेरे लिए दुनिया में आई हूँ जूती जूती तीली रादी जूती जूती तीली तीली रादी जूती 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 तीली रादी तो नाम से ही मरे जाहिए कभी बॉरे में भी बीजनी भाई है पप्री ओरे डिप्री इचिनी पाइए भावरा कहे या ठर जाए कहे या छल या दिवाना कुछ भी कहले लेकिन सुन दे मैं हूँ तेरा परवाना मिठी मिठी बातों की जाल बिछाने से आगे पीछे फीरे लगाने से कभी हिस पहामे से कभी हुस पहामे से लड़की पठेगी नहीं सीधी बजाने से सुन पेम दिवानी तू है मेरी राधारानी बोद राधा बोद शंकम होगा के लई सुन पेम दिवानी तू है मेरी राधारानी मैंने सीधी नहीं मुरली बजाई है तू तो मेरे लिए बस मेरे लिए दुनिया में आई है तू कभी होने भी दीज निभाई है कर दो कर दो आपलो आपना, सबक्षा मार्व आपयाख आपी करणा आप फृट करें आप एिस्ग आप एपना, सबस्टा आप हुड है आप एिस्ग्प एू, एलाव एढ एम्रा एार एंा आप एम yूड एजञ एलाव, एप एपना, समय ना एक का का को करीम करेंग। मेल करेंग अतला मने। मिल आदेश्यूं लुला अलव्यूं कहता पिरेनी सबसे। तुझो मिली तो कही लाएं न मारूंगा। गंगा कसम। तुझको ही तिन रात में हरूंगा। तेरी कसम। पुजा करूंगा तेरी यारतियों सारूंगा। मैं तो एक पत्नी रत धारूंगा। राम की तरह। हा, राम कसम। एक नूरे ली बजाए। हर गौपी तो ने चाए। जैसी मूरे ली बजाए। हर गौपी तो ने चाए। जैसी कालेज का किसन कनाई है। कभी भौरी ने भी, कभी भौरी ने भी बीड निभाई है। तुको मेरे लिए दुनिया में आई है। गौपी दुनिया जैसी का चाए। तुको में ढौपी थाए। ठाहिए। पूपी तुको में पुझे थाए। को में आए। को में ने चाए। तो अखवी प्रेवाब थाए। झाल जाल लालाला, लाला, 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 तु तो मेरे लिए, बस मेरे लिए दुनिया में आई है, मैंनी तेरी संग की दिले आई है अरजु, हमारे बिल में बगएर किराय के रहने का कब तो किरादा है? बगएर किराय के? आजे हम तो आपके दिल में रहने का किराया हर रोज देते हैं, ये लो, आच का किराया संगीता, हमने तो अपनी हर सांस तुम्हारे नाम लिख दी है मगर अरजु, मैं चाहती हूँ मुझे मानूँगा, तुमने जो सिंदूर की रेखा का खौब देखा है, कल मा के आशिरवाद के साथ वो भी सच हो जाएगा सच? हाँ, संगीता, कल मैं तुम्हे अपनी मा के पास ले जाऊँगा, आशिरवाद लेने के लिए खुश रहो, बेटी बेटी, नाम क्या है तुमारा मा मा क्यों भाईया दिखिते ना जेब में और बोटे ची बगर आपने मुझे डाट दिया था अब चुप क्यों हो चुप कोन है मुझे तो मा ने चुप रहने के लिए का बेटी यह इसका छोड़ा भाई बंटी बहुत शरार्ती है रिन भाई क्रिकेट खेलता रहता है और अपने भाई को इसी तरह खेड fact दोनों का आपस में बहात प्यार है एक दूसरे के बगर नहीं रह सकते हैं यह जब जाए मामला कर माईया ने बड़ा तगड़ा शॉट मारा है सिक्सर बॉल्ची इस चीलेम के बाद यह हमेशा क्रिकेट के जुबान में ही बात करता है क्रिकेट का जैसे बुखार चड़ाओं से अच्छा बेटी तुम कहां रहती हो और तुम्हारे गर में कौन-कौन है माम, संगेत अकेली रहती है इस दुनिया में इसका कोई नहीं अरे कोई क्यों नहीं मैं हूँ, तू है, बंती है, हम सब तो इसके साथ बेटी, आज से तू अकेली नहीं हम सब तेरे साथ हैं मैं कली तेरे लगन का शुब मुहरत निकलवाकर तेरा भाग इस घर से बनभादूगी सब सुन लिया भया मैंने सब सुन लिया और इसकी खुशिया मने जाएंगी खंडाला में और वो भी ने बैट आमे बाल के साथ क्यों भै फिर तोड़ दिया न शिशा तुन्हें किरे बोलो भाईया कई माने सुल्या तो फिर डाट खाने पड़ेगी वा बच्च्व वा लगता है इस घर को भी तोड़ फोड़कर तू वान खेड़े स्टेडियम बना कर आएगा क्या हुआ कुछ नहीं हुआ मा फिर कुछ तोड़ा आरे तुझे कितनी बार कहा है कि ये घर अपना नहीं किराय का है तो तो क्या हुआ मा मैं अपने छोटू पर ऐसा एक तो क्या दस घर खरीद के गुर्बान कर सकता हूँ तूने इसे सर चड़ा रखा है बच्चा है मा हम दोनों बादर होकर आए कुछ नहीं जाता कि अच्वार करता है तो चुछ नहीं जाता है महाकाल का माल हजम करना इतना आसान नहीं है महाकाल यह बहुत धीठ है इसने फुलिस डिपार्टमेन्स की बहुत माल घाई है यह माल खाकर बखनेवाण में से नहीं है कसम बादरू की इसने गोलियों से पुमना पड़ेगा सही कह रहा बादर से इसका नमबर गोलियों से मिटाना पड़ेगा मैं सच कहता हूं माका मुझे कुछ नहीं वालू मैं कुछ नहीं जानता ना उसने हमें देख लिया घौ म म大 भाया भाया ओुँ म चुण्ध। चुण्ध। पुण्ध। पह, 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 पह ध्याओ, बन्ति, बन्ति! अँगा, बन्ति, यह सब चयों। यह सुकें कॉपें। बन्ति! मा, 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 मा लेवा, मा! एमक्स्वाइ, 777. मुझे कसा मैं तेरे खून की मा, जिसने भी मुझे अनात किया है, मेरे मासूम भाई को मुझे से छीना, और उसकी जिंदगी उससे छीननेंगा, मैं टाटानूंगा उसका, नहीं ठोड़ूंगा मा, नहीं जोओंगा! आपने जो कार नमबर MXY 777 देखी है, उसकी रिपोर्ट हमने RTO आफिस से मंगवा ली, लेकिन इस रिपोर्ट से साफ पता चलता है कि इस नमबर की कोई गारी है ही नहीं! क्या मतलब? मतलब ये कि इस नमबर की गारी आज से एक साल पहले खंडाला गाट के एक एकसिदेंट में जल चुकी है! जल चुकी है? नमबर तो बदल दिये, मगर वही नमबर उन सब को खीच कर मुझ तक लाएंगे! वो किस तरह? अगर वो चालाख है तो मेरा नाम भी अरजुन है! ऐसा तीर निशाने पर मारूंगा कि लगते ही ढूंते वे खुद मेरे पास आएंगे! वही नमबर वाली काड़ी पेचने का एटफटराइसमेंट! इसका मतलब है, जो खुन हमने खंडाला में किये, यह आत्मी उसका रासदार है और वो जल से जल थम तक पहुछता चाता है! कैसम है महालतुरी की महालकाल! मुझे तुझे, मुझे तुझे को इंसान नहीं लगता! यह तुझे कोई चालाग खोपड़ी का खतरना ज्याद मर रखता है! मतलब यह कि नमरिदास की नमरों की डाइरी बिल्कुल सही जारी है! नमरिदास यह मजाख करने का वक्त नहीं है! अगर वो चालाग है, तो हम भी उससे कम नहीं! सुनो, तुम उसे हुटर के कमरे से खीश कर यहां ले ओ! फिर देखना उसे महाकाल के चक्र भी उसे कौन बचा सकता है! याद रखो, कमरे का नमबर है आठ एक साथ! आठ एक नौ और साथ सोना! छे और एक साथ! सेमने लगी फर में ठी! कर देखने! कर देखने! कर देखने! है? कर देखने! कर देखने! कर देखने! कर देखने! आप खाली है! कौन हैं तुम? सामने कुले हाथ हैं? सामने भी आउनगा! और अपने हाथों को कमाल भी धिखाँगा तुझे! तुम्हारे लिए यहां के सारे दर्वाजे बंद हो चुके हैं और चाबी मेरे पास है बचकाने हरकते मत करो गदे हो तुम नमबर तो साथ ही था बोल मेरी मा और मेरे भाई कातिल तो ही है ना दोल आज़ा आज़ा हुँँछ कुछ हुँछ मुछ आज़ा बस फर अज़ा कुछ तुम कुम कुम प्वाइब्ट सकते हैं कि बखसे घपता बट रहते हूं कि इज कि ढ़ ठाग में! झाल झाल कि अन्देरे में क्या छुपा हरमजादे हाज मैं तुझे मौत के अन्देरे में दफन कर दूंगा हिम्मत है दो निकल भाग हाँ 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 तो तुमी हो मेरी मार मेरे भाई की हत्यारे आज मैं तुम सब को कुट्थे की मौत मारूगा नादान शिकारी जो पिस्टॉल तुमारे हाथ में है उसमें हमने नकली गूलियां भर दी थी जो सिर्फ आवाज करती है मगर इस पिस्टॉल में असली गूलियां है अभी तक पुलीस क्यों नहीं है अभी आती होगी तक महादर की पहली बात चला की दिखाईए मैंने महाकाल यह पुलीस का नंबर क्यों किसलिए इसलिए यह का पागलपन है मुझे पर खोली क्यों चलाई नंबरी दास यही तो तुमारी खोपड़ी के नंबर मेरी खोपड़ी के नंबर से मार खाते है पुलिस को हमने यहाँ पर इसलिए बुलाया है, कि तुम्हारे उपर जानलेवा हमला हुआ है, यहाँ पर खून हुए है खून? हमला? किसका? पुलिस! जम्री दास, आज लगता कि तेरे सारे नमबर उल्टे उन्हाले है, तुम पागल तो नहीं हो गया पुलिस क्यों? हमें फोन पर खाबर मिला है, यहाँ खून हुआ है, लाश कहा है? लाश अभी गिरी नहीं है इंस्पेक्टर, गिरने वाली है यह क्या मजाक है? यह मजाक नहीं, हकीकत है नमबरे दास, अब समझ में आयना खून कहां हुए मेरी तो खोपड़ में नमरों के जोपड़ी पड़ गए कस बहादरी की, ऐसी ऐसी बहादरी तो मैंने पहली बहार देखी है महाकार बहादर सिंग, बहादरी का पता तो तब चलेगा जब इन दोनों के खून का इल्जाम अरजुन पर लगेगा मगर यह सुल्टा नमबर उल्टा है, कैसे होगा नमरे दास बात सीधी सी है इस पिस्तॉल पर और बंगले के बाहर जो मोटोबाइक खड़ी है उन दोनों पर अरजुन के उंगले के निशान है बाकी कोट में गवाही नमबर उदास देगा अरजुन ने उसके सीने पर गोली दागी मगर इत्फाकन वो गोली उसके बाजु में लगी वाह, अरे वाह मेरे यार, वाह अरे जीओ हजारों साल और हर साल के दिनों पचास हजार अब ये उल्टा नमबर सीधा नमरी दास की ख़ए एखोपडी में उतर गया अब अर्जुन जिदर भी जाएगा लेकिन पोलिस के हाथ होचे बच नहीं पाएगा संगीता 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 मैं You are under arrest order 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 Mr. Kapoor, कार रवाई शुरू कीजिए Your Honor, मेरा मुवक्किल अर्जुन शिरिवास्तव किटार की तारों से खेलने वाला फंकार पिस्तॉल की गोलियों से खून की होली क्यों खेलेगा Your Honor समुन्दर से मुटी निकालने के लिए इनसान उसकी मौजों में छुपी मौज से खेल जाता है और दौलत की लालच में अपनों के खून से भी तो फिर ये गिटार की तारों से खेलने वाला क्या पिस्तॉल की गोलियों से नहीं खेल सकता दोनों खेली तो हैं मेरे फादल दोस्त ऐसे ख्यूलकूट के सवाल तो बच्चों के स्कूल में किया जाते हैं अदालत में नहीं कोई ठोस बात कीजिए ठोस बात ये है Your Honor कि मेरा मुख्किल अरजुन शिरवास्तव कोई पेशावर मुजरिम नहीं है जी हाँ उसने सिरफ एक कॉंस्टेबल और एक इंस्पेक्टर का खून किया है और मेरे मुख्कल नमरी दास पर हमला भी ये सरा सर जूट है Your Honor मैंने किसी का खून नहीं किया है मैंने किसी का खून दूट है Your Honor अगर ये सब जूट आए तो फिर ये भी कह दो कि होटल होराइजन में कमरा नमबर 817 तुमने बुक नहीं किया था कि वो भी जूट है और जो पिस्ताव पर लगए तुमारे उंगले की निशान मिले वो भी जूट है और जो अखबाल में तुमने इस्ताहर दिया था वो भी जूट है और मिस्टर माकाल के बंगले पर पाएगे मोटर साइकल तुमारी नहीं थी और उसके हंडल पर पाएगे तुमारे हाथों के निशान वो भी जूट है इंस्पेक्टर गुपाल पांडे और कॉंस्टेबल रामकडम इन दोनों के सीनों से निकली हुई गोलियां और नमभी रास के बादों से निकली हुई गोली और मुजिम के पिस्टॉल में बची हुई गोलियां इन सबका एक होना इस बात का इलान करते हैं कि मुजिम हरजून श्रीवास्तव खातिल है It's a case of perfect murder my lord That's all महाकाल, बहादुर सिंग, नमबरी दास, डिसोजा और होटल हॉरेजन के स्टाफ की गवाही, एड़ोकेट कृशिन परसाथ की दलीलें, होटल में नमबरी दास पर हमला, इंस्पेक्टर गोपाल पांडे और कॉंस्टेबिल राम कदम का खून, अर्जुन श्रीवास्टफ के सर जाता है, इसलिए ताजिरात हिन दफा 302 के तहट, अदालत अर्जुन श्रीवास्टफ को मुझरिम करार देते हुए सजाए मौत तज्वीज करती है। मुर्गी, औरो बेचारा, जेल की सुखी रूटी तोड़ रहा हुगा। उसके मुं में सुकी रोटी, हमारे मुं में मुर्गी बोटी, अरे वा, मानगे महाकाल, तुम्हारा नाम जिसमें भी महाकाल रखा है, बिल्कुत सही रखा है। बाल बाल बच गया है। अरे खुन तुमने किये। और खुन से मही बही चातर कपन बना कर लबेर दियू सर्जुन के बच्चे को। तुमने तुंदे कानून को और भी अंदा बना दिया, महाकाल। अरे जिनके आँखों पर पट्टी बन दियो, ने क्या अंदा बना। भाई इसे कहते हैं महाकाल का दिमागी चक्रवियू। खुन हमने किये और छीटे उड़े बेचार अर्जुन पे। मौत का एक खतरनाक जाल हमने बिचाया और उसमें फस किया बेचार अर्जुन। कासुमा महातुरी की बहाकाल। रामाओ। जी साब। ये सब क्या है। साब ये कैसे निलम देकर नहीं थी। और कहा था जब साब खाने पे बैठे, तब बजा देना। ये सब करने से न तुफान रुकेगा महाकाल। और न हम। क्या चाते हो। सिर्फ पचास लाख रुपए। और साथ मैं हमेशा के लिए तुमसे छुटकारा। ये सब बाते टेलेफोन पुने हो सकती। कल सुबा दस बाजे, तुम दोनों होटल होराईजन में आकर मिलो। नो महाकाल, नो, होटल नहीं। कल सुबा दस बजे हैंगिंग गार्डन में। क्योंके मामला हैंग करने का है ना। ठीक है। ओके, प्रवाइ। चेर्स पर फुप्टी लाग्स। लगता है नेलम और तेज के रफ्ताद बढ़ती जा रही है। देसुजा, आज है उनके मौत के सामान का इंतिजाम करो। प्रुण प्रुण ख्रुण झाल आज प्रुण अ अ लगता है तेच्व यह क्या हो गया तुम्हें किसने मारा? तेच्व नहीं तुम्हे चोड़के नहीं जा सकते अब में चोड़के कही चली जाओ यह लोग तुम्हें भी कर्सम है मुझे उस सिंदूर की, जो तुम्हारे हातों मेरी मांग में भरने वाला था, मैं महकाल के लिए नागिन बन जाऊंगी, एक एक को दसके रहूंगी, खतम कर दूंगी सबको, सबको. हलो, हलो, इंस्पेक्टर जौला परसाद है? हाँ मैं जौला परसाद बोलना हूं, कही है? इंस्पेक्टर साहब, मेरे पास अरजुन को बचाने के तमाम सुबुद मौजूद है. वो खुनी नहीं है, इंस्पेक्टर साहब. लेकिन, लेकिन तुम कौन हो, कहां से बोल रहे हूं? खार एक्स्चेंज के सामने से. मैं यहाँ आपका इंस्पेक्टर साहब. आप छिल दिया है, इंस्पेक्टर साहब. पकाला थारीको, बागने ना पाए! कहाला थारीको! एक्सरीज दूत्त! कई। रएD क्सरीज दियुआ टुछ दोई पो लोगता है। ब्हुश बिलंगा उननKK ब्हुश ब्हुल इस जोिल इसमी ज हुआ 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 है हुआ है आए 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 प्रण जाओन सावे सबुदो ठाले जली जली आए साव पाँ आए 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 है लेकिन हमें चिता तक पहुचाने वाले इन सबूतों को पहली बार जला रहा हूं अच्राण जल गया उद्वर उन्सोनों की चिताये जल रही है इदेर हमारे कराव सबूत चलने है यह सारे सबूत तो जल गए, अब एक ही सबूत जेल में बैठा आपती मौत का इंतजार कर रहा है, उसका नाम है अर्जुन, कुछे दिनों में वो भी भांसी के फंदे पर लटक जाएगा अर्जुन, तुमसे कोई इंस्पेक्टर और वकील साथ मिलने आए हैं, चल्दी चलो, घजब हो गया महाकाल, घजब हो गया, क्या बात है रिसुजा, इतने खबराई हो क्यों हो, आज ही इंकारी के चकर में पुलीस वाले अर्जुन से मिलने जेल में गय दे, और मरने से पहल अर्जुन के निदोश होने की बाद बता दी, मैंने तो यहां तक सुना है कि अर्जुन का केस फिर से खोल रहा है, अगर ऐसा हो गया महाकाल, तो फासी का भंदा हम सब के गले में होगा, महाकाल के होते हुए ऐसा कभी नहीं हो सकता, इससे पहले कि पुलीस सचाय तक पहु हलो, इंस्पेक्टर अगरवाल, यस मैं अगरवाल बोल रहा हूँ, मैं पुलीस कमिशनर सावंत बोल रहा हूँ, गुड मॉनिंग सर, सर मगर आपकी आवाज, आवाज को गोली मारो, और मेरे बात ध्यान से सुनो, वरना सब की मौत के जिमेदार तुम होगे, यस सर कहिए, अभी-अभी, CBI से हमें ख़बर मिली है, कि कुछ Smugglers ने तुमारे जेल से चंद कैदियों को फरार करने का प्लान बनाया है, ओ, नो सर, इट्स इंपॉस्टिबल सर, मेरे होते हुए ऐसा हर्केस नहीं हो सकता सा, मिस्टर अगरवाल, इस से पहले की जेल में लगे हुए टा आपको यहासे शिपकरना है, कम ओ, फर्च, मॉव! क्या हुआ, दियल्वे किसीने बम लगा दिया, सब को यहां से शेट काता, जल्दी करो गारी में बठो करना, सब करहें. अाहँ झाहँ पारेज का पीनी हो अ. झुर सकता झो गरो करें यो इस तो अğाइब चरो नपरा होele्द कर एक झाहँ युच, युजी को बाहँ! युछ! युणी है उर्ण थीज़ खिर्णिप उर्ण इए जग है यह यह जर यह जज़ जब रड जब है इए जब फुरित भार्णिप इए तरो है जब जब नर्णिप जब दो है जड Laat अऑ़ अझा कर अज़ ड़ा हो उदर कर लियाह हूज ո्फरेंश होń्योरे गल सर उना थू नगर झाल स कह अँएफ खम खेंग झाल झाल कर दो प्राइब कर दो से लुटे पुटता कर दो पुटता कर दो अज़ प्राइब कर दो अज़ है झाल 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 किस बग्या के इन फूलों को किसी बग नजर की लगे ना नजर एक राजा एक रानी दो राज एक उवर एक राजा एक रानी दो राज एक उवर अमता की मूरत है पिता प्यान की सूरत है दोनों हमको प्यारे है दोनों की हमको जरूरत है सुना सुना जीवन अपना तुल बच्चों से हुआ सुनबर एक राजा एक रानी दो राज एक राज एक रानी दो राज एक राज एक रानी दो राज एक राज कि पुशियों के लिए जलते ही रहे हम बनके दिये साए जैसा साथ तुमारा तु है दाही नाहात हमारा लेकिन हमें मालूम नहीं था कि हमारे परिवार की ये सारी खुशिया कोई हमसे छीन लेगा एक दिन हमारे छोटे भाई जॉदा परशाद को नीलम का फोन आया नीलम और तेज के पास तुम्हारी बेगुनाई के सारे सबूत मौजूद थे लेकिन महाकाल ने उन दोनों को मार कर वो सारे सबूत मिटा दिये पुलीस से बचने के लिए महाकाल का बेटा रौकी इंदुस्तान छोड़कर लंडन जा रहा था एरपोर्ट पर ही जौला परशाद ने उसे गिर्फतार कर लिया इस बात का पता जब महाकाल को चला तो वो अपने पैसे की ताकत पर हमें खीदने के लिए हमारे खराया पुलीस सब्सक्राइब के लिए और तुम यहां वक्त कम था इसलिए अचाना काना पड़ा इस चेक बुक के हरपने पर मैंने दस्तकत कर दिये है रकम आप जेतनी चाहें भर सकते हो लेकिन मेरे बेटे को खानूं के शिकन जैसे छुड़ाना है जैसे आपके भाई इंस्पेक्टर ज्वाला पर साथे किरिफदार कर दिया है और ये काम सिर्फ आभी कर सकते हैं तुम्हारे बेटे को जमानत की जरूरत है हमारी नहीं जानता हूं मगर रत कर दिये है जमानत कोट में इसलिए ता आपके पास आयों हम अभी तक नहीं भूले महकाल के जिस अरजन को तुमने सजा दिलवाई थी हमारे हाथों वो दरसल बेकुसूर था उसकी मां और उसके भाई के खुन के बावजूद सजा अरजन को मिली और जाती तहकीकात के बाद, जब तक हमें पता चला, हम अरजुन को सजा दिलवा चुके थे, और अरजुन की बेगुनाई का सबूत, कोई भी नहीं था हमारे पास, और जो सबूत, नीलम के पास थे, सो तुम्हारे बेटे ने नीलम का खून करके वह सबूत भी खत कर दिये, और अब महाकाल, तुम्हारे बेटे को कानून के लंबे और चौड़े हाथ, वो जहां कहीं भी होगा, जैसे भी होगा, खैंच लाएंगे. इसका मतलब, आप मेरे बेटे को नहीं छुड़ाएंगे. छुड़वाएंगे, जरूर छुड़वाएंगे महाकाल, अफसोस फांसी के फंदे से नहीं, दुनिया और तुमारी जंजट से. इस जवाब का मतलब समझते हो कृष्ण परसाथ, महाकाल से दुश्मनी, और अंजाम एक भयानक तूफान. अंजाम कडर सोचना हमारे लिए बेकार और बेसूध है, रही बाद तूफान की महाकाल, तो किष्टी और बादबान तो क्या, हम तो वो भमर हैं जिसमें समुन्दर के समुन्दर डूल जाते हैं. क्रिश्ण परसाथ, सारा बंबई शहर इस बात का भी कवा है, कि महाकाल जो सोचता है, वो कर दिखाता है. अगर आप मेरे बेटे का केस नहीं लड़ेंगे, तो आप उसके खिलाफ भी नहीं लड़ेंगे. और अगर आप नैसे खलिती की, तो उसका अंजाम सिर्फ मौत का तांडव होगा. याद रखो क्रिश्ण परसाथ, मेरा नाम है महाकाल, काली का पुजारी हूँ मैं, लिबास भी काला, ठंदा भी काला, और दुश्मनों को जो कफंता नहता हूँ, वो भी काला. काले धन्दे वाले, ये अपने काले धन की सफेज चकबुक तो लेता जा, रुको, एक बात हमारी भी सुनते जाओ, काली के पुजारी, छिपकली के बच्चे कभी मगरमच नहीं बन सकते, वो दीवार पर रेंगते रेंगते ही मर जाते हैं, कृष्ण परशाद को दुनिया एक कानूनी पंजा कहती है, और वो पंजा एक शेर का है, जिस पंजे में कानूनी मुझ्रिमा कर कुछला जाता है, अमारी रायमानों, अपने बेटे की अर्थी का सामान तयार रखो, क्योंकि किसी भी वक्त, कोर्ट उसे सजा मौत देगा ही किस के पंजे से किस के मौत होगी, और किस के अर्थी उठेगी, इसका फैसला अदालत के फैसले के बात ही होगा, क्रिश्ट परसाद, यूर अनर, यह सच है कि मेरे मुख्किल रौकी वर्मा ने जाली पासपोर्ट बनवा कर हिंदुस्तान से बाहर जाने की कोशिश की, लेक अज़त होती है, यह बात ना तो अदालती को पसंद है, और ना हमें, यूर अनर, मिस नीलम का गतल, राकी वर्मा के हाथों से ही हुआ है, इसका एक मुखमिल सबूत हमारे पास है, जिसे जाहर करने के लिए, हम अदालत से दर्ख्वास्त करेंगे, कि यहां कुछ देर के ल यूर अनर, नीलम को खत करने के लिए, राकी वर्मा ने अपने हाथों पिस्टॉल लेकर उसका पीचा किया, नीलम भागती हुई, एक मचलियों के दुकान में गुज गई, जा उसने अपने ही कैमरे से राकी वर्मा की ये फिल्म खेजी, नीलम ये सोचकर, कि राकी वर्मा दुशी तरफ चला गया है, छुपके बाहर निगली, और उसी वक्त, बाहर खड़े हुए राकी वर्मा ने अपनी पिस्टॉल से नीलम के सीने को चलनी कर दिया, और वहां से वो सारे सबूत उठवा लिये है। ये वीडियो फिल्म नीलम के इस कैमरे से उत्री, उद्वत वा खेल देखिए, मरते वक जहां ये कैमरा गिरा, वो मुझ्जिम ने तो नहीं देखा, लेकिन इंस्पेक्टर जोला परसाद ने देखा, इस मुझ्जिम ने वो सब सबूत तो जला दिये, जो आज अरजिन को निर्दोष साबित कर सकते थे, मगर उद्वत के तवाशे ने ये सबूत ऐसा जिनना रखा, जो रॉकी वर्मा को फांसी के तखते तक ले जाएगा, बैट इस ओल, यॉर उनर, बैट इस ओल. रौकी वर्मा की निकली पासफोर्ट पर हिंदुस्तान छोडने की कोशिश इंस्पेक्टर जौला परसाथ की गवाही और नीलम के खून की ये वीडियो फिल्म इन बातों का ठो सुबूत है कि रौकी वर्मा ने नीलम का पीछा किया और उसे बड़ी बेरहमी से कतल कर दिया इसलिए अदालत ताजिरात हिंद जेरे दफाथ 302 के मताबिक रौकी वर्मा को फांसी की सजा सुनाती है हैंक तिल टेट और इस तरहे माकाल का बेजा रौकी अपने ही कर्मों का फल पाकर एक दिन फांसी पर लटका दिया गया कि अपने दोस्त की शम्चान यात्रा में शम्चान गये थे क्रिष्टा परसाद अच्छा हुआ तुम्हे ही मिल गए क्रिष्टा परसाद अब जरा जलती हुई चिता की शोलों को गवर से देखो जो चीश चीकर मुसे मेरे बेटे की मौत का इंतकाम मांग रहे है लेकिन तुम्हें तो मरना नहीं जीना है अब कोई नहीं जीएगा क्रिष्टा परसाद कोई नहीं तुम्हारे जिद और तुम्हारे अंकार की आग ने सब कुछ चला दिया है गानून करे भी तो क्या करे जो दूसरों के खून को पानी समझ के बहाता है वो अपने गंदे करमों के आग में इसी तरह जल जाता है महाकाल मगर ये चलने वाला कोई और नहीं महाकाल का इकलाउता बिद्धा था जो अपने चिता की लकईयों के साथ कई और चिताएं चला कर जाएगा गोर से देख गोर से देख उन तिन चिताओं मैंने तेरे खांदान के लिए तयार की है मैंने खाई है अपने पेटे की चिता की आग ठंडी होने से पहले तेरे सारे खांदान की जिताई इसी शम्शान थाक में चलवाऊँगा क्रिश्टा परसाथ यहां से तुम्हारे घर का फासला सिर्फ तीस मिनट का है बीस मिनट के अंदर-अंदर तुम्हारे सारे परिवार की मौन्त तुम्हारे घर तक पहुंचाएगी अगर बचा सकते हो तो बचा कर दिखाओ भावी आप तेयार है ना मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ मुन्ना तैयार हो रहा है कोट से उनका फोन है था वो किसी वकिल के शम्शन यत्रा में गय है उनके आते ही हम लोग चले चले चलेंगे भावी तो एक काम कीजिए न मेरे लिए गर्मगरों का प्चाय बना दीजिए मैं अभी ना आके तयार होकर आता हूँ जाओ थांक्यू भावी जो आराजी घर पे हैं उनसे केस के सिलसले में अरजेंट बात करनी है हाँ है जाई अन्दर जो अला साब अंदर है हाँ हाँ है आई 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 आप लोग यहां बैटिये मैं साब को बलाता हूँ आपी मेरा टावल नहीं मिल रहा है अरे रामू साब को टावल दो अरे और रहाँ बलाता हूँ घट रहाँ मामी! मत यारू! आप निजा जा! वो लोग कौन थे? साहब, कोई पुलिस वाले और वकील थे पुलिस वाले और की थे? को जाओल irgendwann बड़ पुलिस वाले और खब है माममता की मूरत है पिता प्यार की सूरत है दोनों हमको प्यार है दोनों की हमको जरूरत है सूना सूना जीवन ना तुम बच्चों से खुआ से दे कहा राजा कहरानी कहा राज कुवर कहा राजा कहरानी कहा राज कुवर जल गए सपने बिछडे अपने हमसे पहारों ने फेरी नजर इस तरहे हमारे तन मन के टुकड़े हमसे हमेशा के लिए जुदा हो गए ना हम रो सके और ना ही हम तूट सके इंतकाम के जलते हुए शोले और उन दरिंदों के मौत का मकसद अपने सीने में लिए हम आज तक जी रहे हैं और जब उन हत्यारों का असली रूप हमारे सामने आया तो तुम्हें दिलवाई हुई सजा हमें हमारा एक भयानक जुर्म लगा नीलम को मारकर उनने तुम्हारी बेगुनाय के सबूत तो मिचा दिये मगर तुम्हारी ताकत और नफर से घबरा गए और इसलिए तुम्हें जेल से बाहर लाकर खत्म कर देना चाहते थे क्या जब हमें ये खबर मिली तो तुम्हें बचा कर हम यहां ले आए जिसे हमने अपनी भूल का प्राष्चित समझा तुम्हारे बाद उनका निशाना थी संगीता हमने वो निशाना भी नाकाम कर दिया और ये नहीं अरजुन उस राज जिस पाइलट ने तुम पर जान लेवा हमला किया था वो भी महाकाल का आदमी था अगर हम वक्त पर गोली ना चलाते तो अपने आपको हम जिन्दगी पर मौफ नहीं कर पाते मैं आपको कितना गलत समझ पैठा मुझे माफ कर दीजे अरजुन संगीता सीले पेतना बोज लिए कैसे जीतें आप सिर्फ उन दुश्मनों को खत्म करने के लिए अरजुन तुम्हारे सीने में बदले की आग और हमारी चाती में इंतकाम का तुफान तुम्हारे पास टाकत है हमारे पास टाकत और तमाग दोनों हम दोनों मिलकर चाहें तो उन पापियों से युद्ध लड़ सकते हैं जैसे कृष्ण अरजुन ने कौर्वो से युद्ध लड़ा थे हम वो कृष्ण अरजुन तो नहीं बन सकते लेकिन उन्हीं की तरह हम अपने जीवन की महाभारत का ये युद्ध इसका युद्ध में लड़ सकते हैं वहाँ कौर्वो का खात्मा हुआ था और यहां यहां कातिलों का खात्मा होगा और इंतकाम के इस जंग में ये अरजुन मरते दम तक आपके साथ रहेगा जंगवाद, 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 जंगवाद बन जाते हैं ग्यारा जब एक के मिलता एक अपनी मंदिल सच की मंदिल अपना रगता ने बन जाते हैं ग्यारा जब एक से मिलता एक अपनी मन्जिल सच की मन्जिल अपना रस्ता नेक बड़े बड़े अब अपने आगे घुटने देंगे शेर जंग बाज आगे जंग बाज आगे जंग बाज आगे जंग बाज आगे जब जब इस धर्थी पर बड़ते हैं अध्यारा कोई न कोई शकती तब लेती हैं अवचार जब इस धर्थी पर बड़ते हैं अध्याचार कोई न कोई शकती तब लेती हैं अवचार अवचारों की जोग लिये फिर धर्थी पर इस भाज जंग बाज आगे जंग बाज आगे सबसे निराला अपने जीने का है अंदार अपनों से कह डाले हमने तो अपने राज तब अब निराला अपने जीने का है अंदार अपनों से कह डाले हमने तो अपने राज मरते तब तब दम नहीं लेंगे हमने वो जंग बाद आगे जंग बाद आगे जंग बाद आगे जल्मों से जंग लड़ने को जल्मों के पीछे पढ़ने को जल्मों से जंग लड़ने को जल्मों के पीछे पढ़ने को जंग बाद आगे जन्ग बास आपे, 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 जन्ग बास, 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 ते रपसर बार डारी है जुझयजब जुझयब ने जुझयब ने टूड़ जुझयब तूचरब गजयब यो नमबर इदास, क्या बोलती है तुम्हारी किताब, अब कि बार लंडन की ट्रिप में किसको भेजे हैं, लिखते रहोगे, कुछ बोलोगे भी, अरे बाई बताओ ना कौन है इस ट्रिप का लखी नमबर, लखी नमबर वाला एक ही है, डिसूजा, मैं, आ तुम, क्यूंकि तुम पैदा हुए 1st January को, और जिस दिन हमारी मंडली को जॉइन किया, उस दिन भी तारीक थी 1st January, और लंडन जाने की जो तारीक फिक्स हुई है, वो भी है 1st January, यानि के 3 एक्के, सीधी सी बात है महाकाल जी, 3 एक्के को कौन मार सकता है, आप उनका नाम भी जॉन आप उन जिंदे कभी घबराता नहीं, चाहे हो मैदान घोड़का हो, या मौत का, महाकाल बताओ आप उनको करना क्या है, दिल का इलाज कराने के लिए तुम यहां से लंडन जाओगे, लंडन में हमारा डॉक्टर तुमें एक ऐसा इंजक्शन देगा, जो तुमें तस तुम मर चुके होगे, अगर तुमारी लाश पांच करूर के हश्चिस लेकर बंबई वापस आ जाईगी, और तुम वापस बंबई में आकर, एक, दो, तीन, चार, पांच, चैसाथ, आट, नो, दस, ग्यारा, समझ गये ना, फिट हो जाओगे, लेकिन यार महाकाल, निलम क तो हम लोगों ने माग डाला है, अब जसुजा की लाश को इसकी विद्वा पत्नी बनकर रसीव कौन करेगा यार, बहादूर सिंग, निलम जैसी दो कोडी के लड़की के मर जाने से, महाकाल का धंदा बनना ही हो जाता, जस्वंत, हमारे कलब में निलम की जगा पर जो पूल से दान करा ये, बोकेज ये. पापियो, अलवकियो अमपुते काम समाम करूँ, लोगों की नीद सराम करूँ लाख्य मेरा नीना निंजो, मीना निंजो, नीना निंजो आपको तेका तमाम करू लोग ती खराम करू आपके तिरा नीना निंजो नीना निंजो नीना निंजो आपके तिरा नीना निंजो निंजोनी निंजो नोगए। लोगों की मी खराम करू। पार्वार। आज है, आजी चोरों का उखे, आज है, आजी चोरों का उखे, आज है यार चता की पास में जाकी दजर मीला की चुक चुक के पुटे सलाम करू लोगों की नी खराम करू आज है आज है, आज है, आ लोगों आज है आज है आप दो आप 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 निना दो कि अच्छान कुप और दो है काम बता के दाम लगा के दिखो तब बुला के सड़ काम की दिंबड़ काम करूँ लोगों की मी खराम करूँ कर दूए कर दोए कर दोए कर दोए दोए यरला कि रीपर कर दो फिर यो dal आरेस्ट! चलिए करो! आतानसियो! आतानसियो का मतलब जानते हो? जानता हूँ! साधान, हुशियार, खबदार! फिर इस तरह ये सिगरट जलाने का मतलब? मतलब है तुम्हारी बहादूरी और चालाकी से! एक काम के लिए मुझे तुम्हारी जरूरत है! मेरा नाम नीना निंजो है! बिना कीमत के, कोई काम नहीं करती! कईमत तुम्हारी, काम हमारा! काम क्या है? उसके अले तुम्हे हमारे साथ चलना होगा! कहां? जहां हम कहें! हलो! सर, मैं संगीता बोल रही हूँ! आपका प्लैन कामयाब हो गया है! महाकाल ने मुझे अपने गैंग में शामिल कर लिया है! वेरी गुद! एक खास खबर है! कल रात को डुसुजा नाम का आदमी लंडन जाएगा! और दस तारीख को कौफिन में वापस आएगा! लेकिन मुर्दा नहीं! जिन्दा! डिसुजा की मौत का नाटक हमें पसंद आया! मगर ताबूत में जो एक बार लेट गया फिर हम उसे उठने नहीं देते! मौत की डायरी में डिसुजा का वक्त दस तारीख मुकरर कर दिया गया है! लेकिन संगीता तुम फिर भी हुशार रहना! को की सर्थ? हुआ है हे फिरक भी देके हें, इस पिर।ase भी लिंग मुझे चे ऱुए वह अिर वाम लाइखे अ वह अ क्यों, क्यों, क्यों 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 Mrs. D'Souza Yes sir Please take it जड़े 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 Thank you sir Thank you sir Thank you अर्वी समाल्यारो जड़े इस थारो धारो जड़े जड़े Out क्या है इसमे इसमें हमारे हस्बन का dead body है London गया था वहाँ हाथ fail हो गया खोलो इसे, मैं देखना चाहता हूँ बड़े मेरी माल मेरी भाइक पातेल अचिमे तोजेसन नही चुरूंगा देचोरूंगा तुझे, जेचोरूंगा जो महा काल जी गजब हो गया, कस्टम आफिसर के हादों नीना पकड़ी गई शरम नहीं आई तुम सबको एक लड़की को अकेले छोड़ता भाग आए मालूम है उस कॉफिन में क्या है पांच करोड के हशीश जानते नहीं हमारा कितना नुकसान हो आए महा काल जी, नीना के होते हुए आपका कोई नुकसान नहीं हो सकता आ गई, आ गई पांच करोड का माल आया, पांच करोड का माल आया ढिंग-डांग-ढिंग शाबाश नीना, हम तुमारे कबलेत से खुश हुए देखा मा काल, मैने का था ना, किति सुजान नंबर वन नंबर वन तो घंटे लेट आया, मगर आया जिन्दा मेरे नंबर बिलकुँ सही चल रहा है, सही खोल यह चाही चल्दी खोल, खोंचो अरे वह, अरे कमाल है यार, कमाल है क्या एक्टिंग है यार अरे, मर्णी की इतनी अच्छी एक्टिंग कर रहे हो, डिसुजा कि सच मुच लगता है कि तुम जिंदा ही गही हूँ कसब बहात रही की मान गए तुमारी एक्टिंग को बस डिसुजा बहुत हो गया क्या रप उठो, उठो मेरे नंबर वन, उठो नंबर वन कभी फ्लॉप नहीं हो सकता और बता दो इस दुनिया को कि नंबरी का नंबर कभी गलत नहीं हो सकता, उठो जब बच्चे के सोने का वक्त होता है महाकाल तो अच्छे माबाप उसे जगाते नहीं हमने तुम्हारे बच्चे को ऐसी गहरी नीन सुलाया है जिसे दुनिया वाले मौत कहते हैं क्रिष्ण परसाथ, आज तुने काले नाक को छेड़ा है महाकाल से टक कर तुझे बहुत महिंकी बढ़ेगी ये बात कल पर छोड़ो महाकाल हमने मौत की टायरी में तुम सब की मौत का वक्त अपने हाथ की एक उंगली से लिख दिया और मैं तुम्हारी उस टायरी में से हम सब की मौत मिटाकर काले रंग से तुम्हारी मौत लिखतूँगा क्रिष्ण परसाथ इससे पहले तुम तीनों अपने अपने मौले के कबरिस्तान में दोदोगा जमीन अपने लिए मपवा लो और सुनो हमारा अगला शिकार होगा बहादर सिंग्ग जो ना तो बहादर है और नहीं सिंग्ग कल रात ठीक बारा बजे वो गळी के कुट्ची की माउथ मारा जाएगा महादर सिंग्ग तुम्हारे लिए बारा का आकड़ा बहुत खराब है तुम पैदा हुए बारा तारीक को बारा बजे, और गलेती से कल भी बारा ही तारीक है और तुम्हारी मौत का वक्त तैकिया है, कृष्ण तरशाद ने बारा बज़े यानि के तीन बारा, तुम्हारे तो बजगे बारा मन गरो ये नंबरों का आकड़ा, सब गलत है पातुर सिंह, तुम खंडाला वाली कोठी पे चले जाओ, कृष्ण परसाद को मैं देख लूँगा कि अख्जाद जी पुझे मत बारा, कृष्ण पर्जाद जी मुझे बारा, मुझे मत बारा कृष्ण पर्जाद जी मैंने आपके परिवार को खतम नहीं किया है वो तो बहाकाल वह भुर चुँगा जी पर वारियती। मैं तो खावगा उस दोनों में बच्छाए है। वो दोनों कुमीने हैं, उन्होंने मेरी जिंदेखी भी बर्बाद कर दी है। मुझे बर्बाद कर दीजिये। मैं आपके पहु पर्ता हूँ। बरबाद तो तुझ जैसे बहादूर को हम करेंगे बहादूर, अब जरा आखें खोल के देख, जिसके आगे तु रोना रो रहा है, वो हम नहीं हमारा पुतला है, और अब अपने दमाग का दर्वादा खोलो और सोचो, जब हमारे पुतले ने तुमारी ये हालत कर दी, तो ज कस बहादूर की? बाल, बाल बच गए! बच गए! बच गए! ये ये जो पुतरा है, पुतरा है! बच्चे बहादूर से, कृष्नि परेसाद मौत की जाएरी में एक बार जिसका नाम लिख देता है, उसे यम्राज भी नहीं मिटा सकता इस अंधेरे में तुम्हारी खोपड़ी बिल्कुल उची तरह हमारे निशाने पर आ गई है जिस तरह शिकारी के निशाने में मकार लूम्डी आ जाती है बहादूर सिंग यह हमारे पिस्टॉल की नली नहीं तुम्हारे यहां रखेवे स्टेचू का डंडा है मौत की तस्वीर तुम्हारे जीरे पर उतराई ना बहादूर सिंग मगर इस तस्वीर में मौत का रंग भरने में अभी 15 मिनट बाकी है क्योंकि हमने अपनी मौत की डायरी में तुम्हारी मौत का समय ठीक 12 बजे का उतारा है पंदरा मिनट के बाद हम तुम्हाई तस्वीर में मौत का रंग भर देंगा किसमें बहादर की, बहाल बहाल बच गए अरे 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 टेप, उत्रेशा कराता है, अरे हिम्मत आदो सामने या शाला है, सामने या किती, कौना किया बहादर, मैं महाकाल बोल रहा हूं तुम हवेली पर हो, ये कृष्ण परसाद को पता चल चुका है हाँ, वो तो, वो तो मुझे भी यहां के अदात से लग रहा है मैं तो यहां तक डर गया हूं, महाकाल कि तुम्हारी आवाज भी मुझे, कृष्ण परसाद की आवाज लग रही है शाबाज देखो, तुम हवेली से फोरण भाग जाओ लेकिन अपनी गारी से मत जाना मगर, मगर क्यों क्योंके, कृष्ण परसाद ने तुम्हारी गारी में बम लगा दिया पाउप, तुक्या, मैं पैदली भागू हूँ आ, बिलकुल पाउँ पाउँ और देखो, हाईवे पर तुम्हे एक काली गारी मिलेगी उसमें बैठ जाना, वो तुम्हें तुम्हारी मंजल तक पहुचा देगी मैं कंगी काली आच, काली राच, काली किशमस, आज सब काला ही काला है जल बहादूर भाग, भाग, बहादूर भाग थे ने जने बहादूर इस वार्थूर की भादूरी आज परी पर्थूरी कांस्यान है अरे भाग अरे भाग ले पकड़ कारी को भाग ले रहे अरे मिल गई रहे जाँ आपे वो सुसरे, महत मेरे पीछे पढ़ी हो, तु कैन की इंस हो रहा है, चल जल्दी चल, जा भी भाका लेगा गारी लेगे चल, चल बहा जल्दी चला साहिब, चला गड़ी का देखा तो साब, बारा बजने में भी दस मिनट बाकी है आपे 10 मिनट में तो लोग दुनिया बार कर जाते हैं, फिर ये रास्ता किस क्यात की भूली है, चल जल्दी कर जल्दी सही का तुमने पहदूर सिंग, दस मिनट के बाद तुम भी दुनिया के उस पार पहुचाओगे हाँ माय कमिन है, माय, तरी मौत है लेकिन लेकिन मैं तरी आथ नहीं बरूबा, मैं बाद रूसेंग, तुम्हारे लिए सब दर्वाजे बंद हो चुके हैं, अब सिर्फ मौत का दर्वाजा खुला है, और इस सफर में सिर्फ तीन मिनिट बाकी है, अरजन गड़ी और तेज़ चलाओ कि मौत कर दो को दाद है कि दोस्तों ये मशीन हमने बच्चों के खेलने के लिए नहीं बलकि दौलत से खेलने के लिए मंगवाईए ये लिजा आपके हीरे और ये रहे आपके रुपए यकीन नहों तो गिन लीजिए ज़रूरत नहीं महाकाल के काले धंदे विश्वास की नईया पर चलते हैं और महाकाल से विश्वास खात करने वाला आज तक पैदा नहीं हुआ युमें को ना हूँ लो हमारा एक वादा तो पूरा हुआ बागी रह गए नंबरी दास और तुम कृष्णपरसाद मुझे मारने का तुम्हारा खाफ जिंदगी भर खाफ ही रहेगा अब माउत की टैरी होगी तुम्हारी और उसमें तुम सब का नाम लिखूँगा मैं अब पंचे सिर्फ उसका पता करना है जब मेरी खबरें कृष्णपरसाद के कानों तक पहुंचाता है अब नीली आँखों पर काला परदा डालतेने से तू महाकाल कुछ छलू नहीं सकती। महाकाल जी, आपका शक सच निकला। मैंने होटल ब्लू डामन में इनका निकर ली है। यह संगीता ही है, अर्जुन की मंगेतर। अब कृष्ण परसाथ के मौत के साथ तुमारा और अर्जुन का खेल भी खत्म हो जाएगा। अब तुम वही करोगी जो मैं चाओंगा। जाओं। यह भी हो गया। यह भी हो गया। संगीता बोल रही हूं। हाँ, हम समझ गये, बोलो क्या ख़बर है। महाकाल और उसके साथी कल 11 बजे मनोरी आइलेंड से हिंदुस्तान छोड़कर जा रही है। हेलो, हेलो, आरजन, हमाय दवा की तीसरी आँक में देख लिया है के संगीता खुद नहीं बोल ली जैसे किसी और का लिखवा पड़ रही थी। जाएरे संगीता पकड़ी गी। आइसा ही लगता है। वो भूल रहे हैं के हमने मौत की जैरी में महाकाल और नम्विदास की मौत का वक्त कल 11 बजे लिख दिया है। अरजन, मनोरी आइलेंड पर होने वाले अंतिम युद्ध की तुम तयारी करो। लगता है हमारे आने से पहले ही महाकाल… नहीं अरजन, महाकाल हम से मिले बगैर नहीं जा सकता। हुआ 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 झाल एगाराँ लायाँ थेखएफगे हाहाहा क्या देख रहे है क्रिश्न परसाद ये कोट का मैदान नहीं महाकाल का बिच्छाय होगा मौत का जाल है गड़े हमने खुद दिये हैं अब कबरें तुम दोनों की बनेगी तुमने शायद वो कहावत नहीं सुनी महाकाल कि जो दूसरों के लिए खड़ा खोड़ता है वो खुद ही उसमें गिरता है और आए तक कभी नहीं सुना गया कि चूहों ने मिलकर शेर का शिकार किया हो तो हमारे सामने पहले भी चूहे थे और आज भी चूहे हो चाहे वो कोट का मैदान हो या मौत का जाल जीत का टीका हमारे माते ही लगा हमेशा महाकाल तुमने तो सरफ मौत के खड़े खो दे हैं जरा उपर नजर उठाओ और देखो हमने तुम्हाए लिए मौत के फरिष्टे बुला रख़्े हैं जो तुम्हे उठाकर इन खड़ों में डाल देंगे और दफ ना देंगे जन्ग बाज आगे ये मौत के फरिष्टे हमने बुला हैं महाकाल जिनके हातों में रखे हुए बाम वाले तीरों पर तुम सब की मौत लिखी हुई है अब तुम मसना चाहो तो हस लो और रोना चाहो तो रो लो तुम्हारी मौत अब हमारी उंग्जों के इशारे पर है देखना चाहते हो तो लो देखो महाकाल देखा इस छोटे सितीर का कमाल अब अपने आद्मियों से कऊ कि वो हत्यार फेक दे बर्खुरदार हत्यार वो लोग फैंकते हैं जिनके बाजों में हत्यार उठाने के ताकत महीं होती महाकाल जो भी चाल चलता है हुकम के पत्ते अपने जेप में रखा करता है एक नमुना तुम भी देख लो जल मेरे चामिया कर दूँगा अपने कवों से कैदो के हत्यार फैंग दे बना तरे हाथ की बनाई हुच जपानी कुड़या के भेजे के मैं छोड़े छोड़े टुकड़े कर दूँगा जलवा सोचने का वक्त नहीं है कृष्ण भरसाथ तुम हमेशा अपने डाइरी में हमारे साथियों की मौत लिखा करते थे ना लेकिन आज आज महाकाल ने तुम सब की मौत अपने हाथों के लकीरों में लिख ली है उसे तू तो क्या भगवान भी निमिटा सकता अब अपने पंदरों से कहो के नीचे उतर जाएं तरवाल हुआ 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 कर हमाद। है त थ़ओâte क सुप अ ध कर दो कि अ लू दना चाह पने अंडा उखे! इजाँ! पुछ पुछ एछ उन एओ सिर्भ टुछ ुछ पुछ खजर खबू ख़फ घख खव टुछ खव और टुछ पोर निया रॉच्स प्रप निय में जग और रवार सोä कि वप्सकतां बाहन सो आघर दे में जग्लीवाने प्रप प्र्पलम एड़ा क्रिड हो प्रहुझा कि वुए ऑदर अ more. म clustersials. नटें आडेंग भाली, ड revें रालीं बु ारीं यालीं यालीं बůéra जालीं यालीं यप पस्ट लख यालीं प्सकत की Sedlaş उशया आडिर जालीं जालीं अलिव बदिर ऑने हुट Гामा जाल प्सकत की हुट कि गम्हाइल! कि अहाँ दरी! यहाँ! बाँ भाँ!! दे आम अरगा! कि अहाँ पर्गाँ कि अविक कि अविक कि अविक विक हुआ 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 है मेरी डायरी की मेरा… मेरा नमर क्या है? मेरा नमर… मै… मेरी डायरी… अम्मा मरूआ… अम्मा मरूआ… नहीं… नमरी की किताब भी इन नमरों के साथ खतब होगी आज… खतब होगी… आएगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग हराम दादे! अप्टूम! अप्टूम! अर्जुन! अर्जुन! क्रिष्टा जी, यह क्या हो गया? हर जंग का अंजाम यही होता है, अर्जुन. हमारी जिंदेगी का एक ही मकसद रह गया था, जो आज हमने पूरा किया. क्रिष्टा जी? हमने? हमने तुम दोनों के नाम अपनी सारी जादाद लिखती है. इस दुनिया में ले देकर तुमारे सिवा हमारा है ही कौन. नहीं, आप हमको केला छोड़कर मत जाएए. अर्जुन, ऐसा लगता है, जैसे ऊपर वाले नेवारे जाने का वक्त आज ही के लिए मुकरर किया हो. तो हम जा रहे हैं, तुम तुम दोनों आबाद रहो, शाद रहो. हमारी कभी याद आए, तो हमें याद कर लेना. कितनों की पुर्वानी लेकर होती है जंग, पुर्वानी से और भी गहरा होगा इसका रंग. जीवन की इस जंग में फिरते तेरी दुआ के संग. हमारी कर रहे हैं. कर्था करोंगा झाल